हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये question square root of decimal number से है, दशमलव संख्याओं का वर्गमूल। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो है 31.36, 31.36, इसका वर्गमूल बताना है। ये एक डेसिमल नंबर है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पर इधर से पेयर बनाना होगा, एक पेयर, दो पेयर, ठीक है। अब ये वाला जो नंबर है इसको हम देखेंगे कि ये किसके स्क्वायर में आता है। तो अगर हम 5 का स्क्वायर करेंगे तो होगा 25, और अगर हम 6 का स्क्वायर करेंगे तो होगा 36। 31 36 से छोटा है इसलिए हम इसको नहीं लेंगे, इसको लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पर अब जो ये नंबर है 5, इसको हम डिवाइजर सेक्शन में राइट करेंगे और यही नंबर 5 हम क्वाशिएंट में भी लिखेंगे। ये जो नंबर है 25 ये स्क्वायर है, इसको हम 31 के नीचे लिखेंगे 25। सब्ट्रैक्शन करेंगे तो ये कैरी लेगा, उससे 11 हो जाएगा, 11 माइनस फाइव बिकम 6 और 2 माइनस टू जीरो, ठीक है, कितना हो जाएगा 0। अब यही क्वाशिएंट हम यहाँ पर ऐड करेंगे और इस प्रकार से ऐड करेंगे कि यहाँ पर एक डिजिट लिखने की जगह पहले से छोड़ देंगे। 5 प्लस फाइव कितना होगा, 10। अब यहाँ पर डेसिमल है तो ये डेसिमल हम सबसे पहले यहाँ पर लगाएंगे। इसके बाद ये वाला जो डिजिट है ये पूरा यहाँ पर राइट करेंगे 36। एक एक नहीं लिखना है, दोनों एक साथ लिखना है, ठीक है। तो अब ये क्या बन गया, 636। अब हमें यहाँ पर कोई एक ऐसा नंबर लिखना है कि जिसको जो यहाँ पर लिखें उसी से मल्टीप्लाई करें और इतना आ जाए या फिर इससे छोटा आ जाए, बड़ा नहीं जाना है, इक्वल टू या छोटा जाना है। तो इसको हम बगल में कर लेते हैं। देखो, हमें इस 10 में ऐसा कुछ मल्टीप्लाई करना है यहाँ पर और वो चीज़ यहाँ पे भी लिखना है कि 600 के इक्वल आ जाए। तो आप देखो यहाँ पर कितना है, 1, 6 वन जा 6, तो लगभग अगर हम 6 रख दें तो हमारा आंसर आ जा, आ सकता है, ठीक है। तो चेक करेंगे, तो यहाँ पर भी आप 6 लिख दीजिए और यहाँ पर भी आप 6 लिख दीजिए, ठीक है। उसी नंबर से मल्टीप्लाई कीजिए तो 6 सिक्स जा thirty six, three carry, six zero zero three, six one जा सिक्स, तो यानी कि यहाँ पर 6 लिखने पर हमारा आंसर आ रहा है 636। तो यहाँ पर हम राइट कर देंगे 6 और यही नंबर हम क्वाशिएंट में भी राइट करेंगे और यहाँ पे राइट करेंगे 636। माइनस करेंगे तो रिमाइंडर 0 हो जाएगा और फिर हमारा ये आंसर हो जाएगा। जिस स्टेप में रिमाइंडर 0 होता है उस स्टेप में क्वाशिएंट हमारा आंसर होता है। तो इसको कैसे राइट करेंगे, Square root of 31.36 is equal to 5.6 है ना। वर्गमूल 31 31.36 का जो वर्गमूल आएगा वो आएगा 5.6। ये वाला जो हिस्सा है ये आपका रफ है, ये आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो ये आपका आंसर है, आप इसको राइट डाउन कर लें। तो उम्मीद करता हूँ कि इस video में आप लोगों को समझा पाए होंगे। video अच्छी लगी तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।